अंतार्क्टिक में यूरोप के कॉनकर्दिया रिसर्च स्टेशन में मौझूद बारा साइंटिस्ट, एक्स्प्लोरर और स्टाफ अब अगले छे महीने तक सूरज नहीं देख पाएंगी उसी महीने से अंतार्क्टिका में सर्दी शुरू होने जा रही है असल में ये चौर महीने की सर्दिन वग्यानिकों के लिए किसी तौफ़्े से कम नहीं है इसी मौसब में अंतार्क्टिका में सबसे जादा रिसर्च किये जाते हैं खोच की जाती हैं अगले 6 महीने तक European Space Agency और उससे चुड़े संस्थानों के वग्या निकला गलग तरहा के रिसर्च करेंगे 12 मई 2022 को अंताक्टिका में इस साल का आखी सूर्या से देखा गया अब अंधेरा होने पर कॉंक्टिया स्टेश्ट के आजपास का ताप मत माइनस 80 डिक्री सेल्सियस तक चला जाता है अब इस महीने ना तो अंताक्टिका से कोई बाहर निकलेगा ना ही कोई बाहर से बाहर जाएगा कोई उडान अंताक्टिका के लिए नहीं होगी यानि कोई खाने पीने का समान भी नहीं चाहता अब अंताक्टिका में होते हैं सिर्फ दो ही मौसम गर्मी और सर्थी यह से कि medical doctor जो research station पर सब का खयाल रखने के लिए हैं उन्होंने बताया कि असली mission तो अब शुरू हुआ अगले 5-6 महीने दुनिया से अलग रहना होगा आपको research के नाम पर पूरी दुनिया से अलग रहना पड़ता है ऐसा लगता है कि आप किसी और अन्यक्रह पर आ गए हैं जहां पूरी दुनिया से अलग अलग मौसम का मरजा लेती हैं अन्टाक्टिका में से दो ही मौसम होते हैं एक गर्मी और दूसरी सर्थी इसलिए यहां पर 6 महीने अंधेरा रता और 6 महीने उज़ाला उज़ाला अन्टाक्टिका की कल्वियों में और अन्धेरा वहां की सर्थियों में अन्टाक्टिका पर इतनी लंबी सर्थी और अन्धेरे की वचे से धर्थी का अपनी धूरी पर टेढ़ा होकर भूलता है जहां ठर्टी का बड़ा हिस्सा फूरच की रोश्मी के सीधे संबख में आता है और अंतार्टिका इस टीज से बंजित रह जाता है उसकी किस्मत में फूरच की रोश्मी सिर्फ 6 महीने ही लिखिये हो दी है इस तरह की और चानकारी को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें